जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय माघ मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। माघ मास के इस पावन समय में आज हम आपको माघ मास महात्म्य के तीसरे अध्याय की परम सुंदर कथा को सुनाने जा रहे हैं। इससे पहले आप दो अध्यायों की कथा को सुन चुके हैं। तो माघ मास भगवान को अति प्रिय लगने वाला मास है। इस महीने में हम जितनी भी भगवान की भक्ति करते हैं उतना ही भगवान की बड़ी ज्यादा कृपा मिलती है। विभिन्न धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि माघ मास में भगवान की पूरी श्रद्धा भावना से भक्ति करने पर भगवान की कृपा से हमारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं, दुख दूर होते हैं, चिंताएं दूर होती हैं और माघ मास की कथाओं को सुनने से भगवान बड़े ज्यादा प्रसन्न होते हैं। तो माघ मास महात्म्य के तीसरे अध्याय की परम सुंदर कथा इस प्रकार है। राजा दिलीप महर्षि वशिष्ठ जी से कहने लगे हैं कि हे महाराज, वह पर्वत कितना ऊंचा और कितना लंबा चौड़ा है। तब वशिष्ठ जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजन, 36 योजन ऊंचा और ऊपर चोटी से 10 योजन चौड़ा और नीचे 16 योजन चौड़ा है, जो हरि, चंदन, आम, मदार, देवदारू और अर्जुन के वृक्षों से अत्यंत सुशोभित है। दुर्भिक्ष से दुखी होकर इस सुंदर पर्वत की ओर फल फूलों से परिपूर्ण देखकर भृगु ऋषि वहां पर रहने लगे और वहां पर कंदराओं, वनों और उपवनों में बहुत दिनों तक तपस्या करते रहे। इस प्रकार जब भृगु ऋषि वहां पर अपने आश्रम पर रह रहे थे तो एक विद्याधर अपनी पत्नी सहित वहां पर उतरा है। वह अत्यंत दुखी थे। उन्होंने भृगु ऋषि को प्रणाम किया है और भृगु ऋषि ने बड़े मीठे स्वर में उनसे कहा कि हे विद्याधर, तुम बड़े दुखी दिखाई देते हो, इसका क्या कारण है, मुझे बताओ। मैं तुम्हारे दुख को दूर करने का प्रयास अवश्य ही करूंगा। तब विद्याधर कहने लगा है कि हे महाराज, पुण्य के फल को प्राप्त करके स्वर्ग पाकर तथा देवताओं के तुल्य शरीर प्राप्त करके भी मेरा मुख व्याघ्र जैसे ही है। यही कारण मेरे दुख और अशांति का है। ना जाने ये मेरे किस पाप कर्म का फल है, मुझे इसके बारे में कुछ भी ज्ञात नहीं है। मेरे चित्त की व्याकुलता का दूसरा कारण भी सुनिए। यह मेरी पत्नी अति रूपवती, मीठा वचन बोलने वाली, नाचने और गाने की कला में अति प्रवीण, शुद्ध चित्त वाली, सातों सुरों की ज्ञाता, वीणा को बजाने वाली, जिसने अपने कंठ से देवऋषि नारद जी को भी प्रसन्न किया, नाना स्वरों के नाद से वीणा बजाकर कुबेर को प्रसन्न किया, अनेक प्रकार के नाच ताल में भगवान शिवजी महाराज भी अति प्रसन्न और रोमांचित हुए थे।
शील, उदारता, रूप तथा यौवन में स्वर्ग की कोई भी अप्सरा इस जैसी नहीं है। कहाँ ऐसी चंद्रमुखी स्त्री और कहाँ मैं व्याघ्र के मुख वाला। यही चिंता सदैव मेरे हृदय को जलाती है। इस चिंता के कारण एक पल भर भी मुझे चैन नहीं मिलता। आज विद्याधर के ऐसे वचनों को सुनकर तीनों लोकों की भूत, भविष्य और वर्तमान की सब बातों को जानने वाले तथा दिव्य दृष्टि वाले भृगु ऋषि जी महाराज कहने लगे हैं कि हे विद्याधर, कर्म के विचित्र फल प्राप्त हो जाते हैं। मक्खी के पैर जितना विष भी प्राण लेने वाला हो जाता है। छोटे छोटे पापों का फल भी अत्यंत दुखदाई हो जाता है। तुमने माघ मास के एकादशी का व्रत करके द्वादशी के आने तक शरीर में तेल लगाया, इसी पाप कर्म से तुम व्याघ्र हुए। एकादशी के दिन उपवास करके द्वादशी को तेल लगाने से राजा पुरूरवा ने भी कुरूप शरीर पाया था। तब वह अपने कुरूप शरीर को देखकर दुखी होकर हिमाचल पर्वत पर देव सरोवर के किनारे पर चला गया। प्रीति पूर्वक शुद्ध स्नान कर कुशा के आसन पर बैठ गया और उस आसन पर बैठकर कमल के समान नेत्रों वाले तथा पीतांबर पहने और वनमाला धारण किए हुए श्री हरि विष्णु भगवान जी का चिंतन करते हुए पुरूरवा ने तीन मास तक भगवान का चिंतन किया है। मन में एक ही भाव है कि प्रभु को प्रसन्न करना है। प्रभु अगर प्रसन्न हो गए तो मुझ पर कृपा करेंगे। इस प्रकार सात जन्मों में प्रसन्न होने वाले भगवान राजा पुरूरवा के तीन महीने के तप से ही अति प्रसन्न हो गए और माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को प्रसन्न होकर भगवान ने अपने शंख के जल से राजा को पवित्र किया है। भगवान ने उसके तेल लगाने की बात याद दिलाकर सुंदर देवताओं का सा रूप उसको दे दिया, जिसको देखकर उर्वशी अप्सरा भी उसको चाहने लगी और राजा पुरूरवा सुकृत्य होकर अपनी पुरी को चला गया है। भृगु ऋषि आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे विद्याधर, इसलिए तुम दुखी क्यों होते हो? यदि तुम अपना यह राक्षसी स्वरूप छोड़ना चाहते हो तो मेरा कहना मानकर जल्दी ही पापों को नष्ट करने वाली हेमकूट नदी में स्नान करो, जहां पर ऋषि, सिद्ध और देवगण निवास करते हैं। अब मैं इसकी विधि तुम्हें बतलाता हूँ, इसे पूरे ध्यान से सुनो। तुम्हारे भाग्य से ही माघ मास आज से पांचवें दिन ही आरंभ होने वाला है। पौष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी से इस व्रत को आरंभ करो। भूमि में स्नान करके मास भर निराहार रहो।
मोह माया का त्याग कर, संसार की सब आसक्तियों का त्याग कर तीनों समय भगवान शिव जी की स्तोत्र और मंत्रों से पूजा करोगे तो तुम्हारा मुख कामदेव के समान हो जाएगा और देवता भी तुम्हारा मुख देखकर चकित हो जाएंगे और तुम अपनी पत्नी के साथ सुखपूर्वक क्रीड़ा करोगे। माघ मास के प्रभाव को जानकर सदा माघ मास में प्रातःकाल स्नान के नियम का पालन करो। पाप और दरिद्रता से बचने के लिए मनुष्य को सदा यत्न पूर्वक माघ मास का स्नान अवश्य करना चाहिए। सब प्रकार के दानों को देने से और सब प्रकार के यज्ञों को करने से जो फल प्राप्त होता है वही फल माघ मास में प्रतिदिन प्रातः स्नान के नियम का पालन करने से मिल जाता है और माघ मास के स्नान से सब पापों का अक्षय हो जाता है, अर्थात मनुष्य के पूर्व जन्मों के और इस जन्म के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। इतनी कथा सुनाकर वशिष्ठ जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा दिलीप, यह कथा भृगु जी ने विद्याधर को सुनाई। हे राजन, माघ मास के प्रातःकाल का स्नान सब यज्ञों से बढ़कर फल को देने वाला है। सब प्रकार के यज्ञों से जो फल मिलता है वो तो कभी ना कभी समाप्त हो जाता है, लेकिन माघ मास के प्रातःकाल के स्नान से जो फल प्राप्त होता है वो कभी समाप्त नहीं होता है। पुष्कर, कुरुक्षेत्र, ब्रह्मवर्त, काशी, प्रयागराज तथा गंगा सागर जैसे संगमों में स्नान करने से मनुष्य को जो फल 10 वर्ष में मिलता है उतना ही फल माघ मास के पावन समय में स्नान करने से 3 दिन में ही मनुष्य को प्राप्त हो जाता है। इसमें कुछ भी संशय नहीं है कि चिरकाल तक स्वर्ग में रहने की इच्छा करने वाले मनुष्यों को सदा यत्न पूर्वक माघ मास में स्नान के नियम का पालन करना चाहिए। मन में श्रद्धा भावना होगी, मन में भगवान के लिए प्रेम होगा और प्रेम भाव से माघ मास के प्रातः काल के स्नान का नियम का पालन किया जाएगा तो भगवान की बड़ी ज्यादा कृपा मिलेगी। आयु, आरोग्य, धन, रूप, कल्याण और गुण प्राप्त करने वालों को माघ मास का स्नान कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। स्नान करने वाला इस लोक तथा परलोक में सदा सुख, संपत्ति और आनंद पाता है। वशिष्ठ जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा दिलीप, भृगु जी के ये वचन सुनकर वह विद्याधर अपनी स्त्री सहित उसी स्थान पर पर्वत के झरने में माघ मास का स्नान करता रहा और उसके प्रभाव से उसका मुख देवताओं के सदृश हो गया और वह मणिग्रीव पर्वत पर आनंद से रहने लगा है। अपनी पत्नी के साथ उसको परम सुख की प्राप्ति हुई है और भृगु ऋषि जी भी नियम की समाप्ति पर अपने सब शिष्यों सहित इवा नदी के तट पर आ गए हैं।
तो यहीं पर माघ मास महात्म्य के तीसरे अध्याय की परम सुंदर कथा का विश्राम होता है। इस अध्याय की कथा में स्पष्ट बताया गया है कि माघ मास में प्रातःकाल के स्नान के नियम का पालन सबको अवश्य करना चाहिए। माघ मास के प्रातः स्नान के नियम का पालन करने मात्र से मनुष्य को सभी तरह के सुख संपत्ति आनंद प्राप्त हो जाते हैं। ये सही बात है कि आजकल के इस समय में हर कोई दुखी है, हर कोई चिंतित है, हर किसी के पीछे कोई ना कोई परेशानी लगी हुई है, मन में ना जाने कितनी इच्छाएं हैं और अपने सब दुखों को दूर करने के लिए, अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए हर इंसान कुछ ना कुछ कोशिश तो करता ही है। लेकिन माघ मास का ये पावन समय भगवान की कृपा से हम सबको प्राप्त हो चुका है। तो माघ मास में जो मनुष्य केवल प्रातः स्नान के नियम का पालन भी कर लेता है, उसको भगवान सब तरह के सुख संपत्ति आनंद दे देते हैं। और इसके पश्चात माघ मास का स्नान करके जो लोग भगवान की कथाओं को सुनते हैं, भगवान की भक्ति करते हैं, उनके पुण्य कर्मों के फल की गिनती कोई कर ही नहीं सकता। तो माघ मास के इस पावन समय में माघ मास के प्रातःकाल स्नान के नियम का पालन प्रतिदिन आप अवश्य कीजिए। अगर आप ठंडे पानी से नहीं नहा सकते तो गर्म पानी से आप अवश्य नहाइए। ठंडे पानी से नहाएं या गर्म पानी से नहाएं, दोनों का बराबर फल बताया गया है। और सुबह नहाते समय आप हर हर गंगे हर हर गंगे इस तरह से गंगा मैया के नामों का बारंबार उच्चारण कीजिए। घर में गंगा जल है तो नहाने के जल में गंगा जल मिला लीजिए, गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाएगा। अगर आप हर हर गंगे हर हर गंगे इस तरह से गंगा मैया के नामों का उच्चारण स्नान करते समय करते हैं तो भी आपको गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाएगा। अगर आपके घर में गंगा जल नहीं है तो भी गंगा मैया के नामों का उच्चारण करने से गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाता है। ये बात हमारे धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताई गई है। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, तुलसी माता की, गंगा मैया की माघ मास स्नान की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय गंगा यमुना सरस्वती मैया की, जय माघ मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।